हेलो दोस्तों, स्वागत है सबका इन्फोबेयर में। दोस्तों पच्चीस अक्टूबर संडे है, कल सुबह की तैयारी सब लोग कर ही रहे होंगे, तो एक न्यूज़ आपके लिए लेकर के आया हूं, साथ ही साथ उसका एनालिसिस भी होगा। दो स्टॉक से, ऑटो स्टॉक से खास करके दोनों भी, और दोनों कंपनियों में कल जो है वो गिरावट जो है वो पॉसिबिलिटी दिखा रही है। एनवायरनमेंट बनाया जा रहा है उस टाइप का, और देखेंगे कौन से वो दो स्टॉक्स हैं, क्यों गिरने की बात हो रही है, क्या न्यूज आई है, क्या चार्ट बता रहा है, क्या डेटा बता रहा है, और साथ ही साथ मेरा पॉइंट ऑफ व्यू क्या करना चाहिए उसके बारे में। ठीक है दोस्तों, तो वीडियो जो है दोस्तों शुरू करने से पहले अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगता है तो मेरे चैनल को Subscribe करना ना भूलिएगा, बेल आइकन को जरूर क्लिक कीजिएगा, क्योंकि उसकी वजह से ही आपको आते हैं नोटिफिकेशंस। कोई भी अगर नया वीडियो अपलोड होता है तो आपको नोटिफिकेशन के जरिए जो है वो पता चल जाता है। साथ ही साथ दोस्तों Telegram चैनल का लिंक जो है वो डिस्क्रिप्शन में देकर के रखा हुआ है। अगर आप आर्टिकल्स पढ़ना पसंद करते हो तो bear news dot in portal पे जाकर आप आर्टिकल्स जो है वो पढ़ सकते हो। काफी सारे कैलकुलेटर्स है, काफी सारा एजुकेशन मटेरियल भी है, आप वहां पे जाके सीख सकते हो, जानकारी हासिल कर सकते हो। ठीक है दोस्तों, तो वीडियो को आगे बढ़ाते हैं, ज्यादा टाइम ना लेते हुए। इकोनॉमिक टाइम्स का एक आर्टिकल आज पब्लिश हुआ था, वहां पर लिखा गया था वो पांच शेयर्स, टोटल वहां पे दस शेयर की लिस्ट है, लेकिन उनमें से पांच शेयर जो है वो इंडियन कंपनीज है, और उनमें से खास करके दो ऑटो कंपनीज है जहां की जिसकी हम लोग आज बात करने वाले हैं। पांच की बात इसलिए नहीं कर रहा हूं क्योंकि जो तीन बचे हुए हैं उसमें कुछ खास गिरावट होती नहीं है, हमेशा वो शेयर में कुछ ना कुछ इश्यूज जो है वो चलते रहते हैं। बट खास करके ये दो कंपनीज जो लीडर है मार्केट में, बड़ा मार्केट शेयर रखती है, नाम भी बहुत बड़ा है, और इसके चलते इन्वेस्टमेंट भी काफी अच्छी खासी है, और अभी काफी बड़े लेवल पे यहाँ पे होल्डिंग भी करके रखी हुई है लोगों ने, स्टॉक भी करके रखा हुआ है। तो दोनों के नाम बताने से पहले मैं सीधा आपको आर्टिकल पे लेकर चलता हूँ टाइम्स ऑफ इंडिया के, ताकि आप देख सको वहां पर के क्या एक्चुअली लिखा हुआ है। देखिए दोस्तों, हमें इकोनॉमिक टाइम्स के आर्टिकल के ऊपर है, तो यहाँ पे क्लियरली लिखा हुआ है five out of the ten stocks with the most seller rating in the world are from India. यानी दुनिया के वैसे दस स्टॉक्स है जहां पे काफी ज्यादा सेल की रेटिंग दी हुई है, उनके पांच स्टॉक्स जो है वो इंडिया से है, और जिनमें से दो जो है वो मेजर टू व्हीलर कंपनीज में आते हैं खास करके। एक है टी वी एस मोटर्स, दूसरा है पंजाब नेशनल बैंक, तीसरा है रॉयल एनफील्ड बनाने वाला आइशर मोटर, पेंट का मेजर जो है वो बर्जर पेंट्स और साथ ही साथ में बी एच ई एल यानी भारत हेवी इलेक्ट्रिकल्स। तो ये वो चार पांच कंपनीज है दोस्तों जहां पे बहुत ज्यादा सेल की रेटिंग्स जो है वो एनालिटिकल कंपनीज ने देख करके रखी हुई है। अब टी वी एस के बारे में थोड़ा आगे पढ़ते हैं, देखते हैं क्या लिखा हुआ है। देखिए टी वी एस मोटर जो है यहाँ पे मोस्ट सेल रेटेड शेयर बन गया है। ये दो नंबर पे आता है, एक नंबर पे है जर्मन एयरलाइंस जिसका नाम लुथांजा और पी एन बी है। तो अभी मोस्ट रेटेड सेल्स है क्योंकि छब्बीस एनालिस्ट जो है इन्होंने सेल रेटिंग देकर के रखा हुआ है टी वी एस मोटर को, यानी आने वाले टाइम में हमें बहुत बड़ा सेल हमें देखने को मिल सकता है। जैसे बुल रैली होती है वैसे एक बेयर रैली यहाँ पर देखने को मिल सकती है। साथ ही साथ आठ एनालिस्ट ऐसे हैं जिन्होंने बाय की रेटिंग जो है वो देकर के रखी हुई है और उतने ही एनालिसिस जो है उन्होंने जो है होल्ड की रेटिंग यहाँ पर देख करके रखी हुई है। यानी <clears throat> माफ कीजिएगा, सेलर्स जो है जो सेल की रेटिंग दे रहे हैं वो काफी ज्यादा है, यानी मार्केट में बेयर्स की संख्या बढ़ सकती है। अब इसके पीछे का रीजन क्या है वो भी इनके हिसाब से जान लेते हैं। देखिए शेयर का मेजर डिक्लाइन अभी तक जो हो चुका है वो हो चुका है लगभग छह परसेंट का, और इनका कहना यह है कि आगे जाकर के ये छह परसेंट से पंद्रह परसेंट तक भी जा सकता है। तो पंद्रह परसेंट का डाउनफॉल एक बहुत बड़ा डाउनफॉल माना जाएगा, क्योंकि पंद्रह परसेंट का ग्रोथ एक अच्छा ग्रोथ मान सकते हैं, तो पंद्रह परसेंट का डी ग्रोथ भी हमें एक बड़ा ही मानना चाहिए। अब बात करते हैं दोस्तों दूसरे नंबर के शेयर्स का, वो है हमारा आयशर मोटर। ये मेरा खुद का पर्सनल फेवरेट शेयर है और मेरी अच्छी खासी होल्डिंग भी है आयशर में। टाइम टाइम पे बेच करके वापस से बाय करके अच्छा खासा प्रॉफिट मैं इसमें हमेशा कमाता हूँ। बड़ा वॉल्यूम है, बड़ा टिकट साइज था, twenty five twenty six thousand का टिकट साइज था, तो लोग इतना इन्वेस्टमेंट करते नहीं थे, बट अभी ये लिमिट में आ चुका है, दो ढाई हजार के कंट्रोल में है। तो यहाँ पर आप बिल्कुल अभी इन्वेस्टमेंट के बारे में सोच सकते हो। और अच्छा मौका अगर ये गिर जाता है, जैसे यहाँ पे रिकमेंडेशन हो रही है, तो पॉसिबल एक अच्छा मौका मिलेगा आपको इसमें बाय करने का। एनालिसिस जो है वो कह रहे हैं लगभग पंद्रह सोलह जो एनालिसिस है वो कह रहे हैं लगभग कि इसमें गिरावट आ सकती है, बट तेईस यानी तेईस एनालिटिक्स का कहना है कि नहीं, इसमें सेल रेटिंग नहीं आएगी, इसमें बाय ही होगा। साथ ही साथ में सात ऐसे हैं जो कह रहे हैं कि भाई आप होल्ड करो, जो भी जिस सिचुएशन भी अगर आप रहोगे तो बस आपके होल्ड करके बैठ लेना।
ब्रोकरेज एलरा कैपिटल, इनका कहना है भाई ये भी एक है जिन्होंने सेल रेटिंग दी थी, तो इनका कहना है कि आने वाले टाइम में शेयर टारगेट जो है आयशर मोटर का वो एक हजार सात सौ अट्ठाईस रुपए हो सकता है, जो अभी लगभग दो हजार दो सौ रुपया है, यानी आपको लगभग पाँच सौ से छह सौ रुपए की गिरावट आयशर मोटर में दिखाई दे सकती है। अब यहाँ पे इनका रीजन क्या है कि एनफील्ड जो है ये मार्केट शेयर लूज कर रही है। लगभग सितंबर में इनका सिर्फ एक परसेंट शेयर्स बढ़ा था मार्केट में और लगभग सिर्फ सिक्सटी थाउजेंड यूनिट जो है सेल हुए थे, जो कि, कि लगभग इंडस्ट्री परसेंटेज से दो परसेंट आता है डोमेस्टिक में, और इंडस्ट्री ग्रोथ लगभग तेरह परसेंट हो चुका है, उसके कंपैरिजन में आयशर मोटर का ग्रोथ काफी कम है। और साथ ही साथ में अगर आप टू व्हीलर की बात करेंगे तो इंडस्ट्री वॉल्यूम और आगे जाने वाला इन फ्यूचर वाला कपल ऑफ ईयर्स का टाइम, तो इनके लिए कोई मार्केट गेन यहाँ पे होने की उम्मीद नहीं है, क्योंकि व्हीकल्स काफी स्ट्रॉन्ग बनाते हैं, काफी बढ़िया बनाते हैं। और साथ ही साथ आयशर मोटर का एक न्यू मॉडल जो है कस्टमाइज्ड मॉडल उन्होंने लॉन्च किया हुआ है। अगर वो काम कर जाता है तो मुझे नहीं लगता कि ये जो रैली ये एक्सपेक्ट कर रहे हैं ये हो पाएगी एटलीस्ट इंडियन मार्केट में। अब मैं बात करता हूं दोस्तों, देखिए दोनों शेयर के बारे में न्यूज हमने जान ली, अब देखते हैं एनालिटिक्स क्या कहता है, फिगर्स क्या कहते हैं। अगर हम लोग ईयर ऑन ईयर इनकम की बात करते हैं दोस्तों, ईयर ऑन ईयर देखिए एनुअल ग्रोथ व्यू दिखा रहा है, ईयर ऑन ईयर की बात करेंगे तो हाँ रेवेन्यू कम हुआ है आयशर मोटर का, तो indirectly E B I T D A, P B I T और पी बी टी और साथ साथ इनकम और ई पी एस भी सेवनटीन परसेंट से नीचे आया है। तो यहाँ पे ईयर ऑन ईयर बेसिस पे हाँ डेफिनेटली वीकनेस है, क्योंकि हमें पता है आधे से ज्यादा टाइम तो कोरोना पेंडेमिक ही चल रहा था, तो अगर उसको भी आगे छोड़ देते हैं तो पोस्टपोन डिलीवरीज की बात हुई या जो एडवांस बुकिंग थी कहीं ना कहीं वो कैंसिल हो गई होंगी, कुछ ना कुछ रीजन की वजह से यहाँ पे इम्पैक्ट बिल्कुल हुआ है। बट आने वाले टाइम में डेफिनेटली कंपनी कुछ ना कुछ कोशिश करेगी कि ये चीज़ जो है वो सुधर सके, और अगर कंपनी इसमें फेल हो जाती है तो डेफिनेटली हमें यहाँ पे जिस तरह से गिरावट एक्सपेक्ट कर रहे हैं तो गिरावट भी देखने को मिल सकती है। तो रिस्क बिल्कुल ना ले, फिलहाल यही सजेशन है कि होल्ड करें अभी जो भी कंडीशन में हो, और साथ ही साथ ten to five to ten percent के हिसाब जो भी आपको सही लगे आप अपना स्टॉप लॉस सेट करके रख दीजिएगा पहले से ही, क्योंकि अगर गिरावट मिलती है तो आप जो है वो सेफ साइड निकलने की एक अपॉर्चुनिटी, एक पॉसिबिलिटी जो है आपके हाथ में रह सकती है। आप यही नंबर टी वी एस के देखेंगे तो डेफिनेटली टी वी एस के भी खराब है, बट टी वी एस के अगर आप देखोगे तो इनकम जो है वो सिक्स परसेंट से डाउन है, और अगर नीचे जाओगे तो ई बी I T भी देखोगे, माफ कीजिएगा ई पी एस भी देखोगे तो इसका भी लगभग साढ़े ग्यारह परसेंट से डाउन है, एक का सत्रह परसेंट से डाउन है, एक का साढ़े ग्यारह परसेंट से डाउन है।
दोनों भी टू व्हीलर कंपनीज है और दोनों भी डाउन है। आपको एक तो चीज पता है, पिछले साल डेढ़ साल से पूरा का पूरा ऑटोमोबाइल इंडस्ट्री का टाइम खराब चल रहा है। वो सिर्फ टी वी एस नहीं है, वो सिर्फ आइशर नहीं है, वो टाटा भी थी, उसमें मारुति भी था, उसमें हुंडई भी था, और काफी सारा पूरा का पूरा ऑटो सेक्टर जो है वो उस सिचुएशन में फंसा हुआ था कि उनको सेल नहीं मिल रहा था। और इससे सबसे ज्यादा इम्पैक्ट अशोक लेलैंड को हुआ है। हम लोग देख चुके हैं पैंतालीस से नीचे उसका प्राइस जा चुका था। तो ये तो पैंडेमिक टाइम था, खराब टाइम था, वो निकल गया। अब आने वाले टाइम में अगर हमें ग्रोथ देखने को मिल जाती है तो ये न्यूज़ जो है ये फेल्ड हो जाएगी। और कहीं ना कहीं अगर ये कोई ऑपरेटर की चाल है इस टाइप का मार्केट गिराने का और गिरने के बाद शेयर्स को लपेट लेने का, तो हमें ये भी पता चल जाएगा। और एक नज़र हम लोग चार्ट पे भी देख लेते हैं दो मिनट डाल के। देखिए आइशर मोटर है, थोड़ी सी यहाँ पे करेक्शंस हो चुके हैं, बट ग्रीन लाइन यहाँ पर ऑलरेडी लग चुकी है। अब देखेंगे मंडे को इस न्यूज का असर कितने लोगों पर होता है और कितने लोगों पर यह असर नहीं हो पाता है, क्योंकि यहाँ पे ट्रेंड जो है अभी भी पूरा पॉजिटिव है, बुलिश ट्रेंड ही है, कोई चेंज नहीं हुआ है। और अगर ये शेयर मेरे ख्याल से देखिए यहाँ पे सपोर्ट है, सपोर्ट अभी भी बहुत लंबा है आइशर मोटर के लिए, तो डरने की कोई बात नहीं है, जल्दबाजी की कोई जरूरत नहीं है, जहां पर है वहीं पर बैठे रहें एटलीस्ट आइशर मोटर के लिए। और जब दो हज़ार के नीचे जाने की उम्मीद आपको दिखाई दे, ऐसे कुछ लगे, तो अपना डिसीजन आप ले सकते हो, ठीक है। अब यही बात मैं करूंगा दोस्तों टी वी एस मोटर के बारे में, तो उसका भी चार्ट आप देख सकते हो, कोई लंबा नहीं है, इसका भी अप ट्रेंड ही है क्योंकि सिचुएशन वैसे चल रही है। बट ये एक चीज टी वी एस में देखने को मिल रही है कि इसका जो स्टॉप लॉस है दोस्तों, ये थोड़ा सा मतलब ये सपोर्ट जिसको हम बोलते हैं, ये थोड़ा नजदीक आता हुआ दिखाई दे रहा है। तो अगर कल सुबह यहाँ पर आपको पॉजिटिव चीजें दिखने लगती हैं तो आप सोचिएगा बाय करने के बारे में। और अगर यही डाउनफॉल आज आने वाले कल यानी मंडे में भी कंटिन्यू रहता है तो सोचिएगा, स्टॉप लॉस लगा के चलिएगा। बिल्कुल चार सौ सत्ताईस के आसपास स्टॉप लॉस बिल्कुल होना चाहिए आपका, क्योंकि यहाँ से अगर गिर जाता है शेयर तो ये न्यूज का इम्पैक्ट जो है वो हमें देखने को मिल सकता है, बिल्कुल बहुत तगड़े तरीके से देखने को मिल सकता है। तो दोस्तों ये था मेरा पॉइंट ऑफ व्यू कल के लिए। अगर वीडियो अच्छा लगा है, मेरा स्टडी अच्छा लगा है आपको, तो मेरे चैनल को जरूर Subscribe कीजिएगा और नोटिफिकेशन बेल को जरूर क्लिक कीजिएगा। Telegram चैनल से बिल्कुल जुड़िएगा, लिंक डिस्क्रिप्शन में देकर के रखी हुई है। मिलते हैं दोस्तों कल सुबह एक नए वीडियो के साथ में, तब तक के लिए thank you very much.